जोहार आप सभी को एंड गुड मॉर्निंग। हमारे excelNsee IAS के चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम लोग jpsc Prelims की कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो कि पिछले एग्जाम्स में आए थे और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी है। आज जो क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं वो क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और I hope कि ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही फ्रूटफुल रहेंगे। तो चलिए बिना टाइम को बर्बाद किए हम लोग हमारे आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन है, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, प्रारंभिक काल में इनमें से कौन मुंडा जनजाति के भुईहारी पहाड़ के अधिकारी नहीं थे? ठीक है, इसमें आपको बताना है कौन नहीं थे। ये जो नहीं वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, इस क्वेश्चंस में बहुत लोग हड़बड़ी में पढ़ते वक्त बहुत गलतियां कर देते हैं, तो इस पे बहुत ही फोकस करने की ज़रूरत है और क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से पढ़िए ताकि आप लोग उसका आंसर सही दे सके। तो ऑप्शंस देखते हैं। पहला ऑप्शन ए है कुंवर, ऑप्शन बी है लाल, ऑप्शन सी है कातो एंड ऑप्शन डी है पाटमुंडा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी पाटमुंडा। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा question number two. Question number two है हमारा, नागवंशी शासक राजा दुर्जन शाल 1628 में मुगल सम्राट जहांगीर को वार्षिक कर देना स्वीकार किया था। वार्षिक कर की राशि थी, ऑप्शन ए है हमारा सात हजार रुपये, ऑप्शन बी है नौ हजार रुपये, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी है छः हजार रुपये एंड ऑप्शन डी है पाँच हजार रुपये। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी छः हजार रुपये। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, प्रारंभिक काल में महतो के कार्यभार से पहले उरांव ग्रामों को का पुरोहित एवं लौकिक प्रधान कौन था? तो ऑप्शन ए है हमारा पुजार, ऑप्शन बी है बैगा, ऑप्शन सी है गौरेत एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर पहले आप लोग मुझे बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है and I think most of the लोगों को इसका आंसर पता होगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बैगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, संथालों के सामुदायिक व्यवस्था में मांझी का उप प्रधान कौन था? तो ऑप्शन ए है हमारा प्रधान, ऑप्शन बी है मुस्तंजीर, ऑप्शन सी है पारानिक एंड ऑप्शन डी है गौरित। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी पारानिक। ठीक है, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five. Question number five है हमारा, मुंडा मानकी व्यवस्था को किस अंग्रेज पदाधिकारी ने मंजूरी दिया था? ऑप्शन ए है थॉमसन, ऑप्शन बी है कार्लॉयल, ऑप्शन सी है क्लीवलैंड एंड ऑप्शन डी है थॉमस विल्किंसन। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो इसका सही आंसर है option number D, Thomas Wilkinson. ठीक है, थॉमस विल्किंसन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number six. Question number six है हमारा, कौन सा कथन ढोकलो सोहर महासमिति के लिए सही नहीं है? ठीक है, अगेन एक क्वेश्चन आया जिसमें आपको सही नहीं है बताना है कि जो चार हमें ऑप्शंस दिए गए हैं, चार कथन दिए गए हैं, उन चारों कथनों को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और फिर बताना है कि इसमें से कौन सा कथन गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन ए देखते हैं। ऑप्शन ए है हमारा पंचायती राज इलेक्शन का विरोध किया, ऑप्शन बी है पंचायती राज का समर्थन किया, ऑप्शन सी है जातीय प्रथा का समर्थन किया एंड ऑप्शन डी है मुंडा मानकी व्यवस्था को स्वीकार करना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है, पंचायती राज का समर्थन किया। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं, question number seven. Question number seven है हमारा, जिसने जंगल को साफ किया और खेती के लिए तैयार किया उस परिवार को क्या कहते हैं? तो आपको बताना है कि जो परिवार जिसने जंगल को साफ किया और उस जगह को खेती करने के लिए तैयार किया उसको क्या कहते हैं। तो ऑप्शन ए देखते हैं। ऑप्शन ए है हमारा भुइनहारस, ऑप्शन बी है चलो पच्चो, ऑप्शन सी है बैगा एंड ऑप्शन डी है पुजार। ठीक है, तो एक्चुअली जो परिवार जिसने ज़मीन को साफ किया और उसको खेती के लिए तैयार किया उसको भुइनहारस कहते हैं। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में बैगा का क्या अर्थ है? ठीक है, ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में आपको बताना है कि बैगा का अर्थ क्या है, बैगा का मतलब क्या होता है। तो ऑप्शन ए देखते हैं। ऑप्शन ए है हमारा ग्रामीण देवताओं को शांत करना, ऑप्शन बी है ग्राम सेवक का काम करना एंड ऑप्शन सी है बढ़ई का काम करना एंड ऑप्शन डी है लोहार का काम करना। ठीक है, तो एक बार क्वेश्चन को देख लीजिए फिर से।
क्वेश्चन है, ग्रामीण शासकीय व्यवस्था में बैगा का क्या अर्थ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ग्रामीण देवताओं को शांत करना। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के सदान का मुख्य व्यवसाय क्या है? ऑप्शन ए है शिकार, ऑप्शन बी है खेती, ऑप्शन सी है व्यापार एंड ऑप्शन डी है बुनाई करना। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आई थिंक जो लोग झारखंड से बिलोंग करते होंगे उसको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से पता होगा कि झारखंड का मुख्य व्यवसाय क्या है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, खेती करना। ठीक है, खेती जो है वो झारखंड का मुख्य व्यवसाय है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number ten. Question number ten क्या है हमारा, निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सा भाषा झारखंड के आदिवासी समुदाय से विलुप्त हो गया है? तो झारखंड के आदिवासी समुदाय से कौन सी भाषा विलुप्त हो गई है ये बताना है आपको। तो ऑप्शन ए है हमारा मुंडारी, ऑप्शन बी है कुरुख, ऑप्शन सी है खरिया एंड ऑप्शन डी है असुरी। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी असुरी। असुरी जो भाषा है वो झारखंड के आदिवासी समाजों से विलुप्त हो गई है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी असुरी। ठीक है, असुरी भाषा झारखंड के आदिवासी समुदाय से विलुप्त हो गई है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानियों से प्रथम शहीद होने का गौरव किस सेनानी को प्राप्त है? तो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है हमारा बिरसा मुंडा, ऑप्शन बी है तेलंगा खड़िया, ऑप्शन सी है तिलका मांझी एंड ऑप्शन डी है सिद्ध और कन्हू। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा तिलका मांझी। ठीक है, option number C, option number C हमारा सही आंसर है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि से गौरवान्वित किया गया था। तो झारखंड में प्रथम परमवीर चक्र की उपाधि से किसको गौरवान्वित किया गया था? तो ऑप्शन ए है हमारा अल्बर्ट एक्का, ऑप्शन बी है बिरसा मुंडा, ऑप्शन सी है तिलका मांझी एंड ऑप्शन डी है जतरा ओराओ। ठीक है, तो ये क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं बताऊंगी, इसका आंसर आप लोग बताइए मुझे। तो इसका आंसर पहले आप लोग मुझे बताइए, उसके बाद मैं कंफर्म करूंगी कि वो आंसर सही है या नहीं है। ठीक है, चलिए, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, सही आंसर है option number A, Albert Ekka. बहुत सारे लोगों ने सही आंसर बताया और कुछ लोगों ने गलत आंसर्स भी बताए हैं, बट कोई बात नहीं, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आप लोग करेक्ट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, स्वतंत्रता सेनानी पोटो सरदार था। ऑप्शन नंबर ए है उरांव, ऑप्शन नंबर बी है गोंड, ऑप्शन नंबर सी है Munda and option number D है नागवंशी। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इसका आंसर आप लोग बताएंगे मुझे। ये क्वेश्चन मैं आप लोग के लिए छोड़ती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मारंग गोमके किसे कहा जाता है? ठीक है, मारंग गोमके किसे कहा जाता है? तो मारंग गोमके ऑप्शन ए देखते हैं, ऑप्शन ए है हमारा जयपाल सिंह, ऑप्शन बी है के एस सिंह, ऑप्शन सी है Shibu Soren and option D है बिरसा मुंडा। ठीक है, तो आपको बताना है कि मारंग गोमके किसे कहा जाता है। तो इसका सही आंसर है option number A Jaipal Singh. ठीक है, जयपाल सिंह जो है उनको मारंग गोमके कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं हमारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, नाइनटीन फिफ्टी फोर के छोटा नागपुर संयुक्त संघ का अध्यक्ष कौन था? तो ऑप्शन ए है हमारा सत्यदेव साहू, ऑप्शन बी है सुखदेव महतो, ऑप्शन सी है राम नारायण खलको एंड ऑप्शन डी है एम एल अग्रवाल। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number C Ram Narayan खलको। ठीक है, राम नारायण खलको जो थे वो छोटा नागपुर संयुक्त संघ के अध्यक्ष थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा, झारखंड के किस जिले अधिक है में आदिवासी जनसंख्या सब, सॉरी सॉरी ये क्वेश्चन थोड़ा मिस्टेक है। एक्चुअली क्वेश्चन क्या कह रहा है कि झारखंड के किस जिले में आदिवासी संख्या सबसे ज़्यादा अधिक है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है हमारा पश्चिम सिंहभूम, ऑप्शन बी है पूर्वी सिंहभूम, ऑप्शन सी है दुमका। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी सिंहभूम। ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम जो इलाका है झारखंड का, वहाँ पे आदिवासी जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, सबसे अधिक है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए पश्चिमी सिंहभूम।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा, सोहराई त्योहार दीपावली के दूसरे दिन झारखंड में किसके महीना में मनाई जाती है? तो सोहराई त्योहार एक झारखंड का त्योहार है जो कि दीपावली के अगले दिन लोग मनाते हैं। तो हमें बताना है कि ये त्योहार किसके महिमा में मनाई जाती है। तो ऑप्शंस देखते हैं, चलिए। ऑप्शन ए है हमारा खेती करना, ऑप्शन बी है जंगल धन, सॉरी ऑप्शन ए है हमारा खेती धन, ऑप्शन बी है हमारा जंगल धन, ऑप्शन सी है खन धन एंड ऑप्शन डी है जानवर धन। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी जानवर धन। ठीक है, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी जानवर धन। ओके, नाउ अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारा, बाबूलाल मरांडी झारखंड के मुख्यमंत्री पद संभालते ही कौन से जिले को उपराजधानी के रूप में विकसित करने का ऐलान किया? ठीक है, ऑप्शन ए है हमारा लोहरदगा, ऑप्शन बी है सिमडेगा, ऑप्शन सी है दुमका एंड ऑप्शन डी है सरायकेला। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी दुमका। ठीक है, दुमका इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, हिल असेंबली प्लान किसके द्वारा आदिवासी उन्नति के लिए किया गया था? ठीक है, हिल असेंबली प्लान जो था वो किसके द्वारा लाया गया था? तो ऑप्शन ए है हमारा टी विल्किंसन, ऑप्शन बी है क्लीवलैंड, ऑप्शन सी है Lord William Bentinck and option D है लॉर्ड मैकॉले। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लीवलैंड। ठीक है, क्लीवलैंड जो थे वो हिल असेंबली प्लान लाए थे आदिवासियों के उन्नति के लिए। तो सही आंसर है इसका option number B. Question twenty two देखते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारा, संथालों में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा है? ऑप्शन ए है इतूत, ऑप्शन बी है सांगा, ऑप्शन सी है निर्बलोक एंड ऑप्शन डी है बुपला। ठीक है, तो आई थिंक ये क्वेश्चन तो सब लोग जानते ही होंगे और इसका आंसर भी सबको पता होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग जो झारखंड से बिलोंग करते हैं उन सबका ये तो कल्चर ट्रेडिशन में ही है और इसका आंसर सबको पता होगा। बट फिर भी मैं बता देती हूँ, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बुपला जो है वो संथालों में विवाह का सबसे सामान्य रूप है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं।
क्वेश्चन 21 है हमारा, संथाली का प्रथम छोटी कहानी का संग्रह था। ऑप्शन ए है हैंडमार्क अटो, ऑप्शन बी है कुकमू, ऑप्शन सी है महिला चे चेतदाई एंड ऑप्शन डी है समीर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कुकमू। ठीक है, कुकमू जो है वो इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 पे चलते हैं। क्वेश्चन 22 क्या कहता है हमारा? क्वेश्चन 22 है लांगड़े क्या है। ठीक है, आपको बताना है कि लांगड़े जो है वो है क्या। तो ऑप्शन ए है हमारा वाद्य यंत्र, ऑप्शन बी है एक प्रकार का नृत्य, ऑप्शन सी है जादू का प्रकार एंड ऑप्शन डी है ए एवं सी दोनों। ठीक है, तो लांगड़े जो है वो एक्चुअली में एक प्रकार का डांस है, एक प्रकार का नृत्य है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। चलिए अब बताइए कि कजली कब गाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 23 है हमारा कजली पे, और आपको बताना है कि कजली कब गाया जाता है। ऑप्शन ए है रबी फसल के समय, ऑप्शन बी है होली में, ऑप्शन सी है वर्षा ऋतु में एंड ऑप्शन डी है चैत्र मास में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कजली जो है वो वर्षा ऋतु में गाया जाता है। तो सही आंसर है option number C. Okay, now चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 25 आप सभी पढ़िए क्या है। 25 कहता है धुमकड़िया किस जनजाति की सामाजिक संस्था है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए दिया गया है हमारा उरांव, ऑप्शन बी है हो, ऑप्शन सी है गोंड एंड ऑप्शन डी है कोल। ठीक है, तो बताइए कि धुमकड़िया जो है वो किस जनजाति की सामाजिक संस्था है। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए होमवर्क क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस आप लोग मुझे बताएंगे एंड इसके पहले वाला क्वेश्चंस भी आप लोग मुझे बताएंगे। ठीक है, ये दोनों आपके होमवर्क क्वेश्चंस है। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है हमारा, गायब होता हुआ देश उपन्यास के लेखक कौन है। तो गायब होता हुआ देश के उपन्यास के लेखक का नाम बताना है आपको कि इसके लेखक कौन थे। तो ऑप्शन ए है हमारा निर्मला पुतुल, ऑप्शन बी है रजत वर्मा, ऑप्शन सी है Shravan Kumar Goswami and option D है रणेंद्र। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। रणेंद्र जो है वो गायब होता हुआ देश उपन्यास के लेखक है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन 27 क्या कहता है हमारा कि कोचे कड़वा नाटक के रचनाकार कौन है? कोचे कड़वा जो नाटक है उसके रचनाकार का नाम बताना है अब आपको। तो ऑप्शन ए है हमारा सोलेमान मुर्मू, ऑप्शन बी है हमारा नारायण सोरेन, ऑप्शन सी है पंचानन मरांडी एंड ऑप्शन डी है रघुनाथ मुर्मू। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number A Soleman Murmu. ठीक है, सही आंसर है हमारा option number A Soleman Murmu. Soleman Murmu जो है वो कोचे कड़वा नाटक के रचनाकार है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा, खेरवाल बांधो धोरोम पुथी के रचयिता है। ऑप्शन ए है father Peter Lal Ekka, option B है Stephen Hickim Murmu, option C है Manjhi Ramdas Tudu and option D है डोमन हांसदा। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, मांझी रामदास टुड्डू। ठीक है, मांझी रामदास टुड्डू जो है वो खरेवाल बांसो धोरोम पुथी के रचयिता है। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चंस आज हम लोग कर रहे हैं ये हमारे पेपर टू के क्वेश्चंस है। ठीक है, और इसके बाद हमारा एक लाइव सेशन भी आएगा पॉलिटी पे, तो आप वो भी देखिए कि आपके इधर पेपर के साथ आपके पॉलिटी की भी प्रिपरेशन होती रहे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, 29 नंबर है हमारा, आदि धर्म पुस्तक के रचनाकार है। ऑप्शन नंबर ए है Raghunath Murmu, option number B है Gurbachan Singh, option number C है Ramdayal Munda, option number D है निर्मल मिंज। ठीक है, तो आपको इसका आंसर बताना है कि आदि धर्म पुस्तक के रचनाकार कौन है। ठीक है, आदि धर्म पुस्तक के रचनाकार का नाम बताना है आपको। तो ये क्वेश्चन आप लोग करेंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन मैं आप लोग के लिए छोड़ती हूँ। तो this is the third question, third homework question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारा, किस साहित्यकार की जन्मशती 2016 में है? ठीक है, किस साहित्यकार की जन्मशती 2016 में है? तो ऑप्शन ए है हमारा वंदना टेटे, ऑप्शन बी है राम स्वार्थ सिंह, ऑप्शन सी है Dineshwar Prasad and option D है राधा कृष्ण। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number D Radha Krishna.
ठीक है, राधा कृष्ण जो है उनकी जन्मशती 2016 में है। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है हमारा, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना हुई थी। तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना कब हुई थी ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए है हमारा 1926, ऑप्शन बी है 1925, ऑप्शन सी है 1927 एंड ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1926। 1926 जो है उसमें इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की स्थापना हुई थी। ठीक है, तो सही आंसर है option number A. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 है हमारा, रांची विश्वविद्यालय की स्थापना किस विश्वविद्यालय से अलग करके हुई थी? तो ऑप्शन ए है हमारा बिहार विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी है हमारा पटना विश्वविद्यालय, देन ऑप्शन सी है हमारा मगध विश्वविद्यालय एंड ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो क्वेश्चन है कि रांची विश्वविद्यालय की स्थापना किस विश्वविद्यालय से अलग करके हुई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, रांची विश्वविद्यालय की स्थापना बिहार विश्वविद्यालय से अलग करके हुई है। तो सही आंसर है option number A. Next question, next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। ठीक है, क्वेश्चन 33 क्या कहता है हमारा कि एक्सएलआरआई जमशेदपुर की स्थापना की थी। ऑप्शन ए है टाटा सन्स, ऑप्शन बी है मेरी सोसाइटी, ऑप्शन सी है society of Jesus and option D है सर रतन टाटा ट्रस्ट। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सोसाइटी ऑफ जीसस। ठीक है, सही आंसर है option number C. Society of Jesus जो है उसने एक्सएलआरआई जमशेदपुर की स्थापना की थी। तो सही आंसर है हमारा society of Jesus, option number C. अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन 34 है हमारा, झारखंड की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी जिसने ओलंपिक खेला। तो ऑप्शन ए है अशुंता लकड़ा, ऑप्शन बी है निक्की प्रधान, ऑप्शन सी है सावित्र परती पूर्ति एंड ऑप्शन डी है सुमराई टेटे। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन निक्की प्रधान। ठीक है, option number B Nikki Pradhan.
ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। निक्की प्रधान जो थी वो झारखंड की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी थी जो ओलंपिक खेली थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्वेश्चन है हमारा, सन 2016 में किस खिलाड़ी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया? ठीक है, 2016 में किस खिलाड़ी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शंस देखते हैं पहले। ऑप्शन ए है हमारा M S Dhoni, option B है हमारा झानू हांसदा, ऑप्शन सी है Deepika Kumari and option D है सिल्वानिस डुंगडुंग। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number C Deepika Kumari. ठीक है, दीपिका कुमारी जो थी उनको सन 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। चलिए, तो सही आंसर है हमारा option number C Deepika Kumari. Now question number thirty six पे आते हैं। क्वेश्चन थर्टी सिक्स है हमारा, सन 2011 में संपन्न चौंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभारंभ हुआ था। ऑप्शन ए है शिशु हिरण, ऑप्शन बी है शिशु हाथी, ऑप्शन सी है शिशु भाल एंड ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी है शिशु भालू। ओके, इट इज शिशु भालू। चलिए, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए शिशु हिरण। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number thirty seven. Question thirty seven है हमारा, झारखंड की सबसे पहली महिला जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की। तो आपको बताना है कि झारखंड की सबसे पहली कौन सी महिला थी जिसने माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की थी। ठीक है, तो ऑप्शन है हमारा बचेंद्री पाल, ऑप्शन बी है प्रेमलता अग्रवाल, ऑप्शन सी है अरुण मिश्रा एंड ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number B Premlata Agarwal. ठीक है, इस क्वेश्चन में जो है बहुत लोग कंफ्यूज भी कर सकते हैं कि इसका आंसर ऑप्शन ए भी हो सकता है, बहुत लोगों का आंसर ऑप्शन ए भी होगा, बट इसका सही आंसर है option number B Premlata Agarwal. क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसमें था कि झारखंड की सबसे पहली महिला, ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, झारखंड की सबसे पहली महिला। तो आपको बताना है कि झारखंड की सबसे पहली महिला कौन सी थी जिसने माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की थी। तो झारखंड की पहली महिला जो थी वो प्रेमलता अग्रवाल थी। ठीक है, प्रेमलता अग्रवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट।
क्वेश्चन नंबर 38 है हमारा, मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम अवस्थित है। ऑप्शन ए है जमशेदपुर, ऑप्शन बी है धनबाद, ऑप्शन सी है सिमडेगा एंड ऑप्शन डी है बोकारो। तो मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम जो है वो कहाँ अवस्थित है, कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी बोकारो। ठीक है, मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम जो है वो बोकारो में अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 है हमारा, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा डैश के तहत अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति भूमि के हस्तांतरण पर प्रतिबंध प्रदान की गई है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन ए है 46, ऑप्शन बी है 72, ऑप्शन सी है 48 एंड ऑप्शन डी है 42। ठीक है, ये जो क्वेश्चंस है आपके, इस टाइप के क्वेश्चन से टोटल 12 क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। ठीक है, 12 क्वेश्चंस। ठीक है, ये आपको टेनेंसी एक्ट के क्वेश्चंस है और यहाँ से टोटल 12 क्वेश्चंस आपके पेपर 2 में आएंगे। तो ये सब अब जो क्वेश्चंस हम लोग करने वाले हैं 39 से, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और इन क्वेश्चंस को काफ़ी ध्यानपूर्वक आप लोग सभी सॉल्व करिए और इसका आंसर बताइए। तो चलिए, ऑप्शन ए है हमारा 46, ऑप्शन बी है 72, ऑप्शन सी है 48 एंड ऑप्शन डी है 42। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए 46। ठीक है, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 46। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बट एक मिनट, ये जो छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम है इसको सी एन टी एक्ट बोलते हैं। ठीक है, सी एन टी एक्ट, और ये 1908 में लाया गया था। ठीक है, और इसके अलावा और एक एक्ट है एस पी टी एक्ट, जिसको कि संथाल परगना टेनेंसी एक्ट बोलते हैं। ठीक है, एस पी टी एंड जिसको कि 1949 में लाया गया था। ठीक है, 1949 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 है हमारा, धारा 40, धारा 46 के तहत बेदखल के समय डैश वर्ष है, जिसके महत इस अवधि के समाप्ति के बाद प्रतिकूल कब्जे में रही भूमि का हस्तांतरण परिपूर्ण होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए है हमारा 10, ऑप्शन नंबर बी है 8, ऑप्शन नंबर सी है five and option number D है ट्वेल्व। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी फाइव। ओके, सही आंसर है हमारा option number C five. Next question देखते हैं, question number forty one. Question number forty one है हमारा, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा इकहत्तर ए जो अनुसूचित जनजातियों के गैर कानूनी रूप से अंतरण किए गए जमीन में अनुसूचित जनजाति के सदस्यों का अधिकार बहाल करने का, की शक्ति प्रदान करता है, इसे डैश द्वारा डाला गया है। तो ऑप्शंस पढ़िए आप सभी लोग। आई थिंक ये क्वेश्चंस आपको सबको समझ में आ गए होंगे। तो ऑप्शन देखते हैं आप। ऑप्शन ए है हमारा सिविल प्रक्रिया संहिता, ऑप्शन बी है बिहार अनुसूचित क्षेत्र नियम 1969, ऑप्शन सी है दोनों एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी बिहार अनुसूचित क्षेत्र नियम 1969। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 42। 42 क्वेश्चन है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के अंतर्गत एक कन्या खुंट कट्टीदार को, ऑप्शन ए है हमारा पैतृक संपत्ति पर उत्तराधिकार के आधार उपवर्जित है, ऑप्शन नंबर बी है पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त है, ऑप्शन नंबर सी है खूंट कट्टीदार अधिकार प्राप्त है एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस का आंसर आप लोग मुझे बताइए। ठीक है, ये आपका फोर्थ होमवर्क क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 43। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है और ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका एग्जाम जो है वो 17 को है और उसके प्रिपरेशंस के लिए हम लोग आपके लिए बहुत सारे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस ला रहे हैं, धमाकेदार क्वेश्चंस ला रहे हैं और आप हमारे चैनल पे हमारे साथ बने रहिए ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस करने के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के अंतर्गत पद भुइनहारी रैयती की परिभाषा में सम्मिलित किया गया। ऑप्शन नंबर ए है मुंडा को, ऑप्शन नंबर बी है भूत खेत को, ऑप्शन नंबर सी है उरांव को एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी को। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी भूत खेत को। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर है।
चलिए क्वेश्चन नंबर 44 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 है हमारा, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत खास गांव से तात्पर्य एक ऐसे गांव से है जहां ऑप्शन नंबर ए है कोई मूल रैयत ना हो, कोई मुखिया ना हो, both option A and B दोनों, एंड ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर है, ए एंड बी दोनों। Now next question, next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 45, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45 को सभी लोग पढ़ेंगे। 45 क्वेश्चन क्या कहता है हमारा कि संथाल परगना काश्तकारी के मुखिया का पद अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत गांव के मुखिया का पद, ऑप्शन नंबर ए है हस्तांतरणीय, ऑप्शन नंबर बी है अहस्तांतरणीय, ऑप्शन नंबर सी है वंशानुगत एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी अहस्तांतरणीय, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर है। Okay, now question number 46 देखते हैं। क्वेश्चन 46 है हमारा संथाल परगना अधिनियम, ठीक है, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को भी बताई थी, संथाल परगना अधिनियम जिसको कि एसपीटी एक्ट भी बोलते हैं। संथाल परगना अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा डैश के तहत जमीन जो किसी भी रूप में दर्ज नहीं किया गया है वो मूल रैयत का जोत या मूल रैयती जोत माना जाएगा। ऑप्शन नंबर ए है 9, ऑप्शन नंबर बी है 8, ऑप्शन नंबर सी है 7 एंड ऑप्शन नंबर डी है 10, ठीक है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी 10, ठीक है, 10 इसका सही आंसर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा 33 के अंतर्गत कोई भी बंजर भूमि का बंदोबस्ती रद्द करने के योग्य है अगर उसमें डैश वर्ष तक कृषि न किया गया हो। तो ऑप्शन ए है हमारा 4, ऑप्शन बी है 6, ऑप्शन सी है 5 एंड ऑप्शन डी है हमारा 8, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी है 8। तो क्वेश्चन देखिए एक बार फिर से, ठीक है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम, ठीक है, ठीक है, 1949 के धारा 33 के अंतर्गत कोई भी बंजर भूमि का बंदोबस्ती रद्द करने के योग्य है अगर उसमें डैश वर्ष तक कृषि न किया गया हो। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 5। ठीक है, ऑप्शन नंबर 5, ऑप्शन नंबर 5 इसका सही आंसर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है कि संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम 1949 की धारा 22 के तहत एक रैयत किस परिस्थिति में अपने जोत भूमि को एसडीओ और मुखिया जी या मूल रैयत को सूचना देकर अस्थायी रूप में कृषि हेतु न्याय में रख सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है हमारा गांव में अस्थायी अनुपस्थिति की स्थिति में, ऑप्शन बी है हल चलाने लायक बैलों की कमी की स्थिति में, ऑप्शन नंबर सी है रैयत की विधवा या नाबालिग होने की स्थिति में, एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से सभी। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 49 पढ़ेंगे सब लोग। क्वेश्चन नंबर 49 है हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप परियोजना के लिए जमीन के अधिग्रहण के वास्ते कितने प्रतिशत लोगों की स्वेच्छा का प्रावधान भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास एवं पुनर्स्थापन अधिनियम 2013 के तहत। तो ऑप्शन ए है हमारा 50%, ऑप्शन बी है 60%, ऑप्शन सी है 70% एंड ऑप्शन डी है 80%। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी 70%। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 है हमारा एआर भूमि का स्वामी भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास एवं पुनर्स्थापन अधिनियम 2013 के तहत किसको माना जाता है? तो ऑप्शन ए है भूमि रिकॉर्ड में स्वामी दोण हो, सॉरी भूमि रिकॉर्ड में स्वामी देन हो। ऑप्शन नंबर बी जंगल अधिकार को जंगल अधिकार अधिनियम 2006 से मान्यता। ऑप्शन नंबर सी है पट्टा अधिकार का मालिक एंड ऑप्शन नंबर डी है ऊपर के सभी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी ऊपर के सभी। ठीक है, तो ऊपर के जो भी ऑप्शंस है वो सारे ऑप्शन सही है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51।
क्वेश्चन नंबर 51 है हमारा, निम्नलिखित में से कौन से जलप्रपात नदी युग्म सम्मिलित नहीं है? तो ऑप्शन ए है Hundru Swarnarekha, option number B है जोन्हा राह, ऑप्शन नंबर सी है Dasong Kanchi and option number D है लोध बराकर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि कौन से जो है जलप्रपात नदी युग्म सम्मिलित नहीं है। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number D Lodh Barakar. ठीक है, लोध बराकर जो है वो इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 है हमारा, तिलैया बांध यह नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर ए है दामोदर, ऑप्शन नंबर बी है बराकर, ऑप्शन नंबर सी है Konar and option number D है उसरी। ठीक है, तो तिलैया बांध जो है वो बराकर नदी पर स्थित है। तो इसका सही आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही आंसर है। Now next question, I think ये क्वेश्चन तो बहुत ही इजी है। ठीक है, इसमें आपको बताना है कि पारसनाथ जो पहाड़ी है उसकी ऊंचाई कितनी है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है हमारा 1600 मीटर, ऑप्शन बी है 1565 मीटर, ऑप्शन सी है 1365 मीटर एंड ऑप्शन डी है 1260 मीटर। ठीक है, तो पारसनाथ पहाड़ी की जो ऊंचाई है वो 1365 मीटर की है। तो इसका सही आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो गया। ठीक है, कि जो पारसनाथ पहाड़ी है उसकी ऊंचाई 1365 मीटर की है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन 54 क्या कहता है कि तुरामडीह में किस खनिज का खनन होता है। ठीक है, तुरामडीह में आपको बताना है कि किस खनिज का खनन होता है। ऑप्शन ए है हमारा कायनाइट, ऑप्शन बी है ऑस्बेस्टोस, ऑप्शन सी है अबरख एंड ऑप्शन डी है यूरेनियम। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यूरेनियम। ठीक है, तुरामडीह में जो है वो यूरेनियम खनिज का खनन होता है। तो सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो गया। क्वेश्चन 55 देखते हैं। बेंटोनाइट निक्षेप झारखंड में पाया जाता है। तो बताना है आपको कि बेंटोनाइट निक्षेप जो है वो झारखंड में कहाँ पाया जाता है। तो ऑप्शन ए है हमारा पश्चिमी सिंहभूम, ऑप्शन नंबर बी है लोहरदगा, ऑप्शन नंबर सी है Sahibganj and option number D है जामतारा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी साहिबगंज। ठीक है, साहिबगंज जो है वहाँ पे बेंटोनाइट निक्षेप पाया जाता है। तो सही आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर सी।
खोलो फिर से खोलो।
स्टॉप करिए इसको।
पॉज कर दे।
हम्म चलिए अब क्वेश्चन नंबर 56 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 56 है हमारा, पश्चिमी सिंहभूम में अवस्थित प्रसिद्ध पश्चिमी सिंहभूम में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 56 में है कि पश्चिमी सिंह में कौन सी चीज़ है जो अवस्थित है। तो इसका ऑप्शन है हमारा ए पक्षी अभयारण्य, ऑप्शन नंबर बी है भेड़िया अभयारण्य, ऑप्शन नंबर सी है लौह अयस्क खनन एंड ऑप्शन नंबर डी है खरकई पर बांध। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी लौह अयस्क खनन। ठीक है, लौह अयस्क खनन जो है वो पश्चिमी सिंहभूम में अवस्थित है। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। नाउ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 57। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 57 है हमारा, झारखंड के किस जिले में लौह का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो ऑप्शन ए है रांची, ऑप्शन नंबर बी है Khunti and option number D है पश्चिमी Singhbhum and option number D है गुमला। ठीक है, तो आपको बताना है कि झारखंड के किस जिले में लौह का सबसे अधिक उत्पादन होता है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी खूंटी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 है हमारा, झारखंड में प्रति व्यक्ति वन एवं पेड़ों का अच्छा दान है। ऑप्शन नंबर ए है 0.08 हेक्टेयर, ऑप्शन नंबर बी है 1.08 हेक्टेयर, ऑप्शन नंबर सी है 2.08 हेक्टेयर एंड ऑप्शन नंबर डी है 3.08 हेक्टेयर। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए 0.08 हेक्टेयर। ओके, सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नाउ अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 59। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 59 है हमारा, शहीद निर्मल महतो पार्क जिसे झारखंड के झार पार्क प्रोग्राम में सम्मिलित किया गया जिले ये है।
तो ऑप्शन ए है हमारा रांची, ऑप्शन बी है पूर्व सिंहभूम, ऑप्शन सी है हजारीबाग एंड ऑप्शन डी है पलामू। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number C Hazaribagh. Okay, सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हजारीबाग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है हमारा, रजरप्पा किन नदियों के संगम पर अवस्थित है? ठीक है, आपको बताने कि रजरप्पा जो मंदिर है वो किन नदियों के संगम पर अवस्थित है। तो ऑप्शन ए है दामोदर भैरा, ऑप्शन बी है दामोदर शेरभुखी, ऑप्शन सी है दामोदर बराकर एंड ऑप्शन डी है दामोदर कोनार। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा option number A Damodar and Bhaira. ठीक है, रजरप्पा जो नदी है, रजरप्पा जो मंदिर है, ठीक है, वो दामोदर और भैरा नदी के संगम पर अवस्थित है। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर हो गया हमारा option number A. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है हमारा, वर्ष 2016 में विश्व बैंक एवं डीआईपीपी के अनुसार व्यापार सुगमीकरण में भारतीय राज्यों में झारखंड का स्थान है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं हमारे। ऑप्शन ए है हमारा प्रथम, ऑप्शन बी है पंचम, ऑप्शन सी है सप्तम एंड ऑप्शन डी है तृतीय। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सप्तम। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है हमारा, झारखंड सरकार की नई औद्योगिक नीति 2016 में ग्रामीण विद्युतीकरण को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए विद्युतीकरण का लक्ष्य, ठीक है, तो आपको बताना है कि विद्युतीकरण का लक्ष्य कितना है। तो ऑप्शन ए है हमारा सत्तर प्रतिशत विद्युतीकरण 2017 तक, ऑप्शन बी है अस्सी प्रतिशत विद्युतीकरण 2017 तक, ऑप्शन डी है नब्बे प्रतिशत विद्युतीकरण 2017 तक एंड ऑप्शन नंबर डी है सौ प्रतिशत विद्युतीकरण 2017 तक। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सौ प्रतिशत विद्युतीकरण 2017 तक। Okay, now question number 63 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 है हमारा, झारखंड सरकार की 2016 औद्योगिक नीति के लागू रहने की अवधि है।
ऑप्शन नंबर ए है पाँच वर्ष, ऑप्शन नंबर बी है दस वर्ष, ऑप्शन नंबर सी है पाँच वर्ष, पंद्रह वर्ष, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चंस आप लोग करेंगे। ये क्वेश्चंस आपके लिए मैं छोड़ती हूँ, ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है। इसके आंसर्स आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 है हमारा, नई औद्योगिक नीति 2016 के अंतर्गत सीमेंट क्षेत्र में बृहद परियोजना के लिए न्यूनतम पूंजी निवेश की आवश्यकता है। तो ऑप्शन नंबर ए है 100 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर बी है 200 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर सी है 300 करोड़ रुपए एंड ऑप्शन नंबर डी है 500 करोड़ रुपए, ठीक है। तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी 300 करोड़ रुपए, ठीक है। सही आंसर है हमारा option number C. Okay, now next question पढ़ेंगे सब लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 है हमारा, 2008 को पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास नीति के अनुसार राज्य स्तरीय पुनर्स्थापन एवं पुनर्वास परिषद की बैठक कम से कम डैश वर्ष एक में होगी, ठीक है, एक वर्ष में डैश होगी। तो इसका ऑप्शन ए है एक बार, ऑप्शन बी है दो बार, ऑप्शन सी है तीन बार एंड ऑप्शन डी है चार बार। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी दो बार, ठीक है, दो बार। कि जो पुनर्स्थापन और पुनर्वास परिषद की जो बैठक है वो कम से कम एक वर्ष में दो बार होगी। तो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी दो बार। चलिए क्वेश्चन 66 देखते हैं। झारखंड सिंगल विंडो क्लियरेंस कानून लागू हुआ सन, तो झारखंड सिंगल विंडो क्लियरेंस कानून जो है वो कब लागू किया गया, किस ईयर में लागू किया गया, ये बताना है आपको। तो ऑप्शन ए है हमारा 2016, ऑप्शन बी है 2014, ऑप्शन सी है 2013 एंड ऑप्शन डी है 2015। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 2015, ठीक है, सही आंसर है option number D 2015। Jharkhand single window clearance कानून जो है वो 2015 में लागू किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 67, क्वेश्चन नंबर 67 है हमारा, बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण हुआ डैश के सहयोग से। जो बोकारो इस्पात संयंत्र जो है, जो सेल जो है, उसका निर्माण किसके मदद से हुआ था, ठीक है, किसके सहयोग से हुआ था। तो ऑप्शन ए है संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन बी है जर्मनी, ऑप्शन सी है इंग्लैंड एंड ऑप्शन डी है रूस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी रूस, ठीक है, रूस।
रूस के सहयोग से बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण हुआ था। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 68, ठीक है। जेएसएमडीसी द्वारा स्थापित ग्रेनाइट पॉलिशिंग उद्योग अवस्थित है। ऑप्शन नंबर ए है तुपुदाना रांची, ऑप्शन नंबर डी है मधुपुर, ऑप्शन नंबर सी है Pakur and option number D है सरायकेला। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number A Tupudana Ranchi. ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर 69 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 है हमारा, Garden Reach Ship Builders and Engineers ली का डीजल इंजन संयंत्र अवस्थित है। तो ऑप्शन ए है हमारा बोकारो, ऑप्शन नंबर बी है आदित्यपुर, ऑप्शन नंबर सी है Kandra and option number D है रांची। तो इसका सही आंसर है option number D Ranchi. Okay, सही आंसर है option number D Ranchi. Next question देखते हैं एंड ये क्वेश्चन नंबर 70, भारत सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक निर्माण क्लस्टर की स्वीकृति की है डैश में। तो ऑप्शन है हमारा आदित्यपुर, ऑप्शन बी है तुपुदाना, ऑप्शन सी है Jasidih and option number D है बोकारो। ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए आदित्यपुर। ठीक है, आदित्यपुर हमारा सही आंसर है। तो चलिए, ये कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस थे जो हमने हमारे आज के इस सेशन में सॉल्व किए। एंड कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के लिए, धमाकेदार क्वेश्चंस के लिए हमारे चैनल पे और हमारे साथ बने रहिए, excelNsee IAS के साथ बने रहिए। And thank you, have a nice day ahead and keep watching our videos and please share our videos with your friends and like subscribe our channel. Thank you.